गुड न्यूज़ है सीए स्टूडेंट्स के लिए, रिलैक्सेशन दे दिया गया है आईसीएआई के द्वारा। इसके बारे में हम लोग डिटेल में जानते हैं। आज के डेट में आईसीएआई का बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट आया है। ये अनाउंसमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है सीए स्टूडेंट्स के लिए, तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा सारे सीए स्टूडेंट्स के साथ। सीए के व्हाट्सअप ग्रुप हो, सीए के टेलीग्राम ग्रुप हो, हर जगह शेयर कर दीजिए। और हाँ स्टूडेंट्स, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए, क्योंकि charteredstudies एक ऐसा चैनल जो सबसे पहले आप लोगों को अपडेट करता है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने के लिए आपको आईसीएआई के ऑफिशियल वेबसाइट पर चलना पड़ेगा। तो चलिए चलते हैं आईसीएआई के ऑफिशियल वेबसाइट पर। ऑफिशियल वेबसाइट पे जैसे ही आओगे, इसके बाद इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट वाला सेक्शन पे क्लिक करना, यहाँ पे रिलैक्सेशन शो करेगा। अब ध्यान से बातें को सुन लेना, बहुत डिटेल में नहीं बात करेंगे, शॉर्ट बताएंगे, आप लोगों को समझ में आ जाएगा। रिलैक्सेशन दे दिया गया ओल्ड कोर्स स्टूडेंट्स को थ्री ईयर प्रैक्टिकल ट्रेनिंग, इसके बारे में हम लोग जानते हैं। अब ध्यान से बातें को सुन लेना, अगर आपका इंटरमीडिएट का कोई एक ग्रुप क्लियर है तो आप तीन साल के प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के लिए रजिस्टर कर सकते हो, या आप ओल्ड कोर्स में प्रोविजनल रजिस्टर किए हो, या आप नॉर्मल रजिस्ट्रेशन किए हो डायरेक्ट एंट्री से, तो भी आप स्टार्ट कर सकते हो तीन साल का प्रैक्टिकल ट्रेनिंग। या आप फाउंडेशन रूट के स्टूडेंट होंगे, CA Intermediate में रजिस्ट्रेशन करने के बाद कन्वर्ट किए होंगे डायरेक्ट एंट्री से, तो भी आप लोग स्टार्ट कर सकते हो तीन साल का प्रैक्टिकल ट्रेनिंग। फाउंडेशन रूट से कन्वर्ट करने वाले स्टूडेंट्स डायरेक्ट एंट्री में गए, नवंबर तेईस का एग्जाम में अपीयर कर रहे हैं CA Intermediate के डायरेक्ट एंट्री के थ्रू, वो लोग भी रजिस्टर कर सकते हैं तीन साल के प्रैक्टिकल ट्रेनिंग में। अब हम लोग डिटेल में जान लेते हैं। जैसे कि आप लोगों को पता था तीस जून दो हज़ार तेईस आखिरी डेट था ओल्ड कोर्स प्रैक्टिकल ट्रेनिंग में रजिस्ट्रेशन करने का तीन साल वाले में। बट मई तेईस का रिजल्ट तो तीस जून के बाद आया। अब जो लोग एक ग्रुप भी पास किए वो लोग रजिस्ट्रेशन नहीं कर पा रहे थे तीन साल के आर्टिकलशिप में, अपना आर्टिकलशिप स्टार्ट ही नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि न्यू कोर्स का ये रूल है बोथ ग्रुप क्लियर करने के बाद ही आप लोग आर्टिकलशिप स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन जो लोग मई तेईस में कोई एक ग्रुप क्लियर किए हैं या एक जुलाई दो हज़ार तेईस से पहले प्रोविजनल रजिस्टर किए हो या नॉर्मल रजिस्टर्ड किए हो डायरेक्ट एंट्री के लिए, तो भी आप तीन साल का प्रैक्टिकल ट्रेनिंग स्टार्ट कर सकते हो। एक जुलाई से पहले रजिस्ट्रेशन करना होना चाहिए ओल्ड कोर्स में। और तीसरा ये केस है कि फाउंडेशन रूट से CA Intermediate में जाने के बाद इसके बाद वो डायरेक्ट एंट्री से नवंबर तेईस में अपीयर कर रहे हैं, वो लोग भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं तीन साल वाले आर्टिकलशिप में। ओल्ड कोर्स में आर्टिकलशिप रजिस्टर करने का आखिरी डेट क्या था? तीस जून दो हज़ार तेईस। इसको बढ़ा करके रिलैक्सेशन दे दिया गया है। ध्यान से बातें को सुन लेना, ओल्ड कोर्स में रजिस्ट्रेशन करने का आखिरी डेट था प्रैक्टिकल ट्रेनिंग का, मैं बात कर रहा हूं तीस जून दो हज़ार तेईस, तीन साल वाले का। अब इसको बढ़ा करके आखिरी डेट कर दिया गया तीस सितंबर दो हज़ार तेईस। तो ये बहुत ही अच्छा आईसीएआई का डिसीजन है, रिलैक्सेशन दे दिया गया। विद इन थर्टी डेज में क्या बोलते हैं कि आपको फॉर्म को सबमिट करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन फॉर्म अवेलेबल होगा एसएसपी पोर्टल पे इक्कीस अगस्त दो हज़ार तेईस से। आई होप कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई और वीडियो को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगा, आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। कमेंट बॉक्स में थैंक यू जरूर बोलिएगा।
फिर भी कोई एडिशनल डाउट है तो यूट्यूब कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहां पे मुझसे पूछ सकते हो। प्लीज जरूर पूछिएगा कमेंट बॉक्स में। अगर आपने अभी तक हमें फॉलो नहीं किया है charteredstudies के इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो कर लीजिएगा। डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या इंस्टाग्राम पे सर्च करना है charteredstudies. और हाँ, चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को जरूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अनअकैडमी पे न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है CA intermediate group one and group two May 24 students के लिए न्यू सिलेबस में। यहाँ पे पढ़ने का मौका मिलेगा इंडिया के टॉप नॉच एजुकेटर के साथ। तो अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करिए। जितने भी मंथ का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो आप लोग इजीली सब्सक्रिप्शन ले सकते हो और पढ़ाई स्टार्ट कर सकते हो। और हाँ, सब्सक्रिप्शन लेते समय प्लीज कोड यूज करें charteredstudies 10 coupon code. देखो स्टूडेंट्स, मैं आप लोगों के लिए इतना हेल्प करता हूं, आप चाहो तो मेरा कोड जरूर यूज कर सकते हो charteredstudies 10 coupon code subscription लेते समय। अगर आप लोग CA Foundation दिसंबर 23 का प्रिपरेशन कर रहे हो तो महाबली फास्ट ट्रैक बैच भी स्टार्ट हो रहा है, तो आप लोग इसको भी ज्वाइन कर सकते हो CA Foundation दिसंबर 23 के स्टूडेंट्स। ज्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करना और कोड जरूर यूज करना charteredstudies 10 coupon code. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।